हलो और नवस्कार दोस्तो एंडिये की त्यारी अगर आप कर रहे हैं तो आप अंतिम के जो दस दिन है उसमें किन टॉपिकों को ज्यादा पर है जिससे आपको अधिक मार्क आ सकता है दोस्तो चलिए इस वीडियो में हम उस चीज को जानेंगे दोस्तो दोस्तो हमने एंडिये को ज्यादा रिवीजन करना चाहिए दोस्तो सबसे पहले मैं अगर मैस की बात करूँ तो मैस में आपको क्या ध्यान देने परे गए मैस में फर्मूलेज दोस्तो और प्यो अभी के टाइम में वही लगाईए प्रिवियस एर कॉस्चन ओके मैस के लिए आपको इतना ही करना की साइन्स के, जीके के, क्रेंट अफेर्स के और जो भी मिसलेनियस हैं उनके तमाम कौन-कौन से ऐसे टॉपिक है जो अंतीम के दस दिने में बढ़ेंगे हम मोर देन दोस्तो उसमें क्या कह सकते हैं जो हमारा गेट का पेपर है इसमें दोस्तो हम लोग मोर देन 80 कोस्चन सह आपके जो होते हैं, जिस्ट्री जोगरफी से होते हैं, 10 से 15 कोस्चन या 10 कोस्चन आपके करेंट अफेर्स से होते हैं, चलिए हम आपको बताते हैं उस टॉपिक का ना, दोस्तो अगर आप NDA के साइन्स का सिलेबस देखेंगे, उसमें दोस्तो फिजिक्स का सबसे अधिक इस से 25 कोस्चन पूछे जाते हैं, हर साल, इस बार भी आने की संभावना है 25 कोस्चन ठीक है, उसके बाद केमेस्ट्री के बीटे जाते हैं, उसके बाद दोस्तो वाईलोजी के बीटे जाते हैं, अगर मैं पूरी पूरी बात करूँ, तो अगर मैं अगर यह आकरा देदू आपको यह topic बताता हूं trust के साथ उस पर ज्यादा revision करके जाएगा बहुत question उससे आएगा देखिए उस topic topic का नाम है optics जी हां दोस्तो light chapter light chapter को अगर आभी नहीं पढ़ें आप या पढ़ भी लिये तो बार बार उसको revision कीजिए उससे एक दो question टपकेगा और उसके बाद दोस्तो electricity electricity को भी अच्छे से पढ़ना है खासकर resistance वगयरा के बारे में पढ़ लेना है उसके बाद force and launch of motion से भी question आएंगे color code plus prism दोनों से question आते हैं जैसे कि अगर हम blue red को मिलाएंगे कौन सा color बनेगा red blue को मिलाएंगे कौन सा color मिलेगा white black को बनाएंगे कौन सा color मिलेगा इस तरह के तमाम question इसके बाद दोस्तों प्रीज में light का reflection होता है light का wavelength उसके बाद दोस्तों उसके अलावा जो color का भी reflection होता है उसका भी पूरे जानकारी आपको होनी चाहिए अगर आप इक दो वीडियो में complete ही हो जाएगा measurement और SI unit दोस्तों जैसे कि मान लीजिए अगर हम light year की बात करें तो इसका अगर हम कहेंगे तो इसको मीटर में measure किया जाता है ठीक है ये भी आपको दिमाग में रखने कई बार इस पर question पूछा जाता है जो भी measurement है और उसका SI unit ये question बना सकते है असानी से इतना कम समय में ये smart strategy होता है पूरे किताब को न परकर जो मातपूर ने उसी को पर है ठीक है आप बात करते है chemistry की देखिए chemistry में आपको atom and nuclei पर लेना है chemical effect of current परना acid basis in salt परना है ठीक है ये तीन चीज मातर आपको ध्यान से परने ठीक है इसके अलाब energy में कौन सा acid होता है ये बगरा देखिए ये सब question मैंने कराया भी है तो ये आपको दिमाग में रखना है ठीक है अब हम biology की बात कर लेते दोस्तो biology में भी अच्छे खासे question पूछे जाते लेकिन अगर आप smart drug से देखेंगे तो sale के बारे में आप ज़्यादा भी परहेंगे या पढ़ेत revision करेंगे, tissue को ज़्यादा revision करेंगे, flower reproduction को revision करेंगे जैसे flower में कैसे प्रजनन होता है, heredity and evolution इसको भी थोड़ा देख लेंगे कि मतलब TT cross, XX cross इस तरह के कुछ होते हैं ठीक है उसको करने के बाद क्या मिलता है ये तमाम topic आप NCRT को भी refer करके कोई revision कर सकते हैं अब बात कर लेते हैं अगर आप गौर से देखेंगे जोग्रफी में अच्छा question आता है जोग्रफी में दो person एक Indian geography एक world geography बहुत बारा है दोस्तों आप सोच रहेंगे क्या परें क्या ना परें अंतिम के दिनों में सबसे पहले आपको ज़्यादा division देना चाहिए river and distributory से दो से तीन question इससे आ जाते है mountain passes से बहुत सारे question आ जाते है और river and distributory में भी क्या ध्यान देना है तो penisular river पर ज्यादा ध्यान देना जिसे आपका और नाचल प्रदेश नागा लेंड और मनिपूर इन चाहरों में बरा कोन है छोटा कोन है इसको बेस से इस तरह से एरेंज कीजिए यह सब चीज आपको दिमाग में रखने होंगे बहुत सारे चीजे हुए प्लेसे न्यूज में रहे है उसके बारे में आपको धिहान में रखना है और अटिम के 10 दिनों में दस दिन में आपको बस इतना ही करना इतना करने के बाद आपको ज्यादा नमर आगा मैं गारेंटी देता हूं इंडियन जोगरफी में वर्ल्ट दोस्तों आपका Alps हो गया, उसके बाद बहुत सारा Ural Mountain है, ओके, Earth Formation कैसे हुआ, प्रितभी का Formation कैसे हुआ, ठीक है, प्रितभी के अंदर में कोन है, Agnius Rock क्या होता है, Metamorphic Rock क्या होता है, ठीक है, यह सब चीजे, Current के बारे में ध्यान रखना है, ठीक है, कौन सा Current, आप कुछ भी उलट के मत देखना ने, तो दिक्कत होगा, इदियास में तीन सेक्षन होते है, Innocent, Medieval और Modern, ठीक है, अभी UPSC, UPSC का Fabric Modern होता है, ऐसा मैं नहीं कह रहा हूँ, Innocent और Medieval से नहीं पूछता है, लेकिन UPSC सबसे दिक Modern से पूछती है, ठीक है, तो हम लोगों को दियान रखना चीक, Modern के टॉपिक को दिक करें, Innocent और Medieval को केबल डिवीजन करें, देखिए, आपको मैं कूल मिला के सारे टॉपिक्स बता देता, आमातर यहां पर मैंने मुश्की से हारली 5 से 7 टॉपिक मैंने लिखा है, इसके बीच में गोन गबर्नर जन्रल था, क्या था, नहीं था, यह सारे चीजे आपके दिमाग में होना चाहिए, गांधियान एरा पूरा ठीक है, उसके बाद Indian National Congress, जैसे इंडियन National Congress के स्थापना 1880 में हुआ A.O.U.M किया था, पहला President W.C. बनर जी थे, पहला इसका सेशन Bombay में हुआ था, ठीक है, और तीन बार इसके मतलब President रहे थे, आपके दादा भाई नरो जी ठीक है, यह चीज है, और गांधी जी उनी सो एक में इसम का मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लिजे, Brom समाज था, R.E. समाज था, Theosipical Society था, उसके बाद दोस्तों, बहुत सारा प्रथन समाज था, यह सब आपको दिमाग में रखने है, ठीक है, इसके founder कौन थे, भारत के किस बाग में यह prominent था, इससे question आते हैं, जो भी war chronological order में रह ठीक है, ओके देखिए, जैसे कि permanent settlement लाया, रौतबारी आया, दोस्तों ठीक है, और अलग अलग तरह के इस तरह के दोस्तों क्या आया, आपका economic influence yast India company जो डाला, ठीक है, इस सब के बारे में ध्यान रखना कि भाई, permanent settlement किसने launch किया, रौतबारी system किसने launch किया, ठीक है, और उ freedom fighters, जो है, उसको एटा गलेंस आपको देखना है, जैसे कि जितने भी freedom fighters है, उनका क्या कार्ज काल रा, यूट्यूब पर चिज़को सर्च करके एक दिन में भी पर सकते है, कोई बड़ी बात नहीं है, बस याद कर लिजेगा, ठीक है, current affairs में आपको मात्र ये 5 topic में जो बोल defense news, ध्यान में रखना है कि कौन सा missile कहा पर launch किया गया है, किस missile का range है, ठीक है, सरकार की जो भी योजना आई, अब योजना जो होता है, जैसे कि कौन खिलारी, किस खिल से संबंदीत है, कि इसको कौन सा award मिला, ये भी ध्यान में रखना है, जैसे अभी पद्म, भीभूसन क् ठीक है, इसके बाद दोस्तों, ये सब छोटी-छोटी चीज़ें आपको दिमाग में रखने है, अगर ऐसा आप करते हैं, तो आपके GK के पेपर में अगर 1500 कोस्चन होते हैं, इंगलिस में आप अराम से 30-40 कर लोगे, मेरा पूरा वीडियो देख ली होगे तो, ठीक है, औ बाकी के जो सोक होसेन, उसमें आप 60-70 ऐसा ही कर लोगे, तो आप अराम से कट अप किलियर कर लोगे, ठीक है, ज्यादा परने की कोई आप सकता नहीं है, देखिए, अभी आपको घबरानी का अब सकता नहीं है, जब आपको ऐसा लगेगा कि नहीं हो रहें, हमारा मोटिबे आप नहीं है, ठीक है, दोस्तों वीडियो अच्छा लगा, तो आप अपने तमाम दोस्तों के साथ सेर जरूर कीजिए, थैंक्यू बरे मच पर वाचिंग इस वीडियो, मिलते हैं अगले वीडियो में इसी सोच के साथ,